इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एक सव यात्रा आपकी मनो कामनाओं को कैसे पूरी कर सकती है शी कृष्ण ने बगवत गीता में कहा है कि मुरुत्यू एक ऐसा सत्य है जिसको कोई टाल नहीं सकता है जो जन्म लेता है उसके साथ उसकी मुरुत्यू भी निष्चित हो जाती है और मुरुत्य के बाद आत्मा का पुनर जन्म लेना भी निष्चित है इस पर दो कंडिसन है अगर आत्मा पूर्ण रूप से पुन्यशाड़ी होते है तो उसको मोख्ष मिल सकता है अगर पुन्यशाड़ी होती है तो कुछ समय के लिए वो स्वर्ण को भोगती है और बाद में भी उसको पुन्यशाड़ मतो लेना ही पड़ता है तो ये सनातन सत्य है इसको कोई टाल नहीं सकता कई कबार हम शाव यात्रा जब देखते है तो थोड़ा सा मन में हमें दुख होता है खेद होता है कई लोग थोड़ा से डर जाते है लेकिन इससे डरना नहीं चाहिए कभी भी क्योंकि ये सनातन सत्य है आप शाव यात्रा को देखके कभी भी ना डरे कभी भी करीबी की मृत्यू हो तो शव यात्रा में सम्मिलित हो अगनी संस्कार जब चल रहा हो तो उसमें आप सम्मिलित हो सब कुद देखे सब कुद समझे क्योंकि इसको जानना ही पड़ेगा इसको आप इग्नॉर नहीं कर सकते कि हरेग आदमी की एक न एक दिल शव यात्रा तो निकलती ही है हमारे सास्त्रू में कहा गया है कि जब भी शव यात्रा निकलती है तो उसको देखकर आपको प्रणाम करना चाहिए क्योंकि सास्त्रों में मान्यता है आपने देखा भी होगा कि कई भी शवयात्रा निकल देखे सब लोग जुब जुब के प्रणाम करते है उस शवयात्रा को सास्त्रों में मान्यता है कि अगर आप शवयात्रा को देखकर तीन बार प्रणाम करते है और उसके साथ एक शब्द का, एक मंत्र का उच्चान करता है जो है शिव शिव तो उससे मृतक आत्मा को शांती मिलती है जैसे कि आपने एक बार प्रणाम किया कहा दीजे शिव शिव दूसरी बार किया कहा दीजे शिव शिव त्रिसरी बार किया, बोल दिज़े शिव शिव ऐसा बोलने से, जो मुरुतक इंसान होता है उसकी आत्मा, प्रणाम करने वाले इंसान के दुख, उसके दर्द और उसकी जो असुब उसके जो लक्षन होते है उसको अपने साथ ले जाती है ऐसे समय में आप तिन बार प्रणाम करके, आप कोई कामना का भी उच्चारण कर सकते हैं क्योंकि आपके शिव शिव कहने से, उस मुरुतक आत्मा को परमशान्ती मिलती है मनुस मुरुती में भी लिखा है, कि जब भी शव यात्रा निकले तो हो सके तो उसे किसी बीड़ बढ़ वाले इलाग ऐसे निकाले, यानि कि गाओं में से निकाले इससे क्या होगा कि जितने भी बीड़ होगी, सब लोग प्रणाम करेंगे हजार लोग अगर शिव शिव बोलेंगे तीन बार तो इससे कितरे बार शिव का उच्चारण होगा तो इससे मुरुतक इंसान की आत्मा को शांती मिलती है उसके लिए श्वर्ग या मुक्ष के द्वार भी खुल सकते हैं इसके बड़ले में आपको मुरुतक जो इंसान है उसकी आत्मा से आपको आशिरवात प्राप्त होते हैं इतना ही नहीं जोतीशी के अनुसर भी शव यात्रा को देखना बहुत ही शूप माना जाता है अगर आप कही पे जा रहे हो रास्ता में शव यात्रा अगर आपको दीख जाए तो यह बहुत ही शूप लक्षन है इसका अर्थ है कि आप जिस काम के लिए जा रहे हो या आपकी जो भी कामना है वो पूर्ण होने की पुरी संभावना है स्वपन में भी शव यात्रा देखना बहुत ही शूप माना जाता है तो जब भी आप शव यात्रा देखे तो विचलित ना हो अच्छे से प्रणाम कीजिए अच्छे से शिव शिव बोले प्रातना कीजिए मृतक आत्मा के लिए कि उसकी आत्मा को शांती मिले जिससे आपके भी जो भी दुख दर्ध है जो अशुब लक्षन है वो आत्मा उसके साथ ले जाती है धन्यवाद आप अमारे चैनल पर सब्क्राइब करें आप अपने कमेंट्स पर दीजिए थैंक्यू सो मच